Hello friends, Madhumitar little kitchen में welcome. मैं हूं मधुमिता। आज मैंने और एक न्यू रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। हम लोग कोई तरीका से मिठाई बनाती हूँ Gulab jamun जैसा देखने में, लेकिन ये वाला जो मिठाई मैंने बना रही बहुत ही सिंपल इंग्रेडिएंट से बहुत आसानी से बना सकती हूँ। खास कुछ टिप्स के साथ मैंने ये वाला रेसिपी शेयर करूँगी ताकि ये रेसिपी जो है बहुत ही परफेक्ट, बहुत ही स्पंजी और इतना सॉफ्ट बनेगा। खोआ के जैसा हम लोग Gulab jamun बनाते हो, Gulab jamun जैसा टेस्ट होगा, लेकिन कैसे बनाती वो मैंने इस रेसिपी में दिखाऊंगी। सो फ्रेंड्स, मेरे चैनल में नए हैं तो ज़रूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ऐसा ही हर दिन न्यू न्यू रेसिपी देखने के लिए। चलो फिर शुरू करते हैं। ये मिठाई बनाने के लिए सबसे पहले मेरे को चाशनी बनाना पड़ेगा। तो यहाँ पे देखिए मैंने एक कप चीनी डाल रही हूँ और डालूंगी एक कप पानी। इस मिठाई का खास चीज़ ये है शुगर सिरप। अगर शुगर सिरप अच्छी तरह से बना सकते हैं तो ये जो स्वीट से बहुत ही बढ़िया सा बनेगा, मतलब अंदर तक बहुत अच्छी तरह से ये रस सोख करेगा। तो इसीलिए चाशनी बहुत अच्छी तरह से बनाना पड़ेगा। थोड़ा सा मिला लेती हूँ ताकि बहुत ही जल्दी चीनी मेल्ट हो जाएगा और उबाल आने के लिए ऐड करती हूँ। जब तक उबाल नहीं आएगा तब तक गैस का हीट मीडियम रख के मैंने इसको पकाऊंगी। एक इलायची तोड़ के डाल दिया, बहुत बढ़िया सा फ्लेवर आएगा। गैस का हीट ज़्यादा बढ़ा के इसको पकाना नहीं है, इसमें क्या होगा चाशनी बहुत ही गाढ़ा हो जाएगा, लेकिन इस मिठाई बनाने के लिए गाढ़ा चाशनी नहीं चाहिए। ये देखिए अच्छी तरह से उबाल आ गया। दो से तीन मिनट तक मैंने इस तरीक़ा से इस चाशनी को बनाऊंगी, क्योंकि ये चीनी और पानी का क्वांटिटी अगर परफेक्ट रहेगा तो चाशनी भी परफेक्ट बनेगा। तो इसीलिए एक कप चीनी और एक कप पानी डाल के पाँच से छः मिनट तक मैंने इस चाशनी को पकाऊंगी। गैस का हीट मीडियम है। ये देखिए अच्छी तरह से चाशनी बन गया। अब मैंने गैस का हीट बंद कर देती हूँ और चाशनी को अलग करके रख देती हूँ। आप देखिए मैंने यहाँ पे लिया छाना, ये घर का बना हुआ छाना है। मैंने डेढ़ लीटर दूध को छाना फाड़ के मैंने इसी तरह की बना लिया। छाना घर का बना हुआ तो सॉफ्ट होता है, तो आप चाहे पनीर यूज़ कीजिए, ऐसा फिर घर में छाना बना सकते बहुत आसानी से। मैंने बहुत सारा रेसिपी छाना कैसे बनाते वो मैंने दिखाया। मैंने रसगुल्ला का रेसिपी, चमचम का रेसिपी मैंने ऑलरेडी शेयर कर चुकी है। आप लोग चाहे तो मेरा चैनल में जाके देख सकते हैं। ये देखिए अच्छी तरह से छेना को मैश करना है, क्योंकि मैंने इस छेना के साथ दूसरा कुछ भी मिलाऊंगी नहीं, तो इसीलिए छेना को बहुत बढ़िया सा मैश करना है। ये देखिए कितना परफेक्ट ये सॉफ्ट बन गया। मैं दिखाती हूँ कितना चिकना है। ये देखिए, और थोड़ी देर तक इसको मैश कर लेती हूँ ताकि इसका बाइंडिंग और भी परफेक्ट हो जाएगा। ऐसा ही हो गया, देखिए थोड़ी सी भी क्रैक्स नहीं आ रही मैं जब बॉल्स बना रही हूँ। मैंने इसीलिए छेना को ज़्यादा देर तक मैश कर रही हूँ क्योंकि इस छेना के साथ मैंने मैदा, रवा कुछ भी नहीं डालूंगी बाइंडिंग लिए, सिर्फ ओनली छेना से इतना बढ़िया सा मिठाई बनाऊंगी। तो ये है खास टिप्स। अगर इस छेना से अगर मिठाई बनाना चाहते हो तो छेना को कम से कम पाँच से सात मिनट तक बहुत बढ़िया सा मैश करना है, बहुत ही चिकना ये बाइंडिंग होना है। आप देखिए छोटा छोटा मैंने बना रही हूँ, आप जैसा साइज बनाना चाहती है ऐसा ही बनाइए।
Gulab jamun से भी बहुत बढ़िया सा टेस्ट है, क्योंकि मैंने इसमें ज़्यादा कुछ इंग्रेडिएंट्स नहीं डाली, जस्ट छाना से ही इतना बढ़िया सा ये स्वीट्स बनेगा। ये देखिए थोड़ी सी भी क्रैक्स भी नहीं आ रही और कितना परफेक्ट ये गोल बॉल्स बन रहे। इसी तरीक़ा से मैंने पूरा बॉल्स बना लेती हूँ। ये देखिए देखने में कितना बढ़िया सा लग रहा है। आप चाहे तो इसमें रसगुल्ला भी बना सकते हो। रसगुल्ला भी रियली बहुत ही परफेक्ट ये बेबी रसगुल्ला बनेगा। लेकिन मैंने ये इस वाला स्वीट्स बना रही हूँ, तो इसीलिए मैंने कढ़ाई में तेल रख दिया और तेल का टेम्परेचर मीडियम है। अगर ऑयल का टेम्परेचर बहुत ही कम होगा तो ये थोड़ा सा टूट सकते हैं, क्योंकि मैंने सिर्फ छना से बना रही हूँ। दूसरा कुछ डालते मतलब मैदा वगैरह डालते तो इसका बाइंडिंग परफेक्ट होता, तो इसीलिए गैस का टेम्परेचर मीडियम रख के और तेल का टेम्परेचर भी मीडियम होना है, ज़्यादा कम नहीं हुआ। पहले थोड़ी सी पकने देती हूँ, उसके बाद मैंने गैस का हीट कम कर दूँगी। लेकिन पहले थोड़ा सा गैस का हीट मतलब मीडियम रख के और इस ऑयल को अच्छी तरह से गर्म करके उसके बाद ही ये बॉल्स डालना। ये देखिए ऐसे थोड़ी देर तक तो इधर उधर करके पलटा देती हूँ ताकि बढ़िया सा इसका कलर आ जाएगा। ये देखिए कितना मस्त परफेक्ट ये बॉल्स बन रही है। टाइम भी ज़्यादा नहीं लगेगा क्योंकि गैस का हीट मीडियम है। हम लोग ऐसे Gulab जामुन वगैरह जब बनाते हैं गैस का हीट मतलब बिल्कुल ही कम करके बनाते हैं, इसमें क्या होगा बहुत ही जल्दी फटाफट ये वाला मिठाई बन जाएगा। थोड़ा सा कलर चेंज होने देती हूँ ताकि देखने में बहुत ही सुंदर लगेगा। ये देखिए धीरे धीरे कितना बढ़िया सा इसका कलर चेंज हो गया। अब मैंने निकाल लेती हूँ और निकालने के बाद ही तुरंत ही मैंने चाशनी के अंदर डाल रही हूँ। चाशनी में थोड़ा सा गुनगुना गर्म होना चाहिए। बहुत ही ठंडा चाशनी के अंदर ये डालेंगे तो ये अंदर तक चाशनी घुसेगा नहीं, तो इसीलिए थोड़ा सा गुनगुना गर्म करना है। अब देखिए दूसरा भी पैच डाल देती हूँ, लेकिन तेल का टेम्परेचर मीडियम है, बिल्कुल ही कम नहीं है। इसी तरीक़ा से मैंने पूरा स्वीट्स को फ्राई कर लेती हूँ। बहुत बढ़िया सा देखने में लगेगा और रियली खाने में इतना ही टेस्टी होगा। ज़्यादा कुछ इंग्रेडिएंट्स मैंने डाले नहीं, जस्ट खास टिप्स ये है कि ये मिठाई बनाने के लिए जब छना को मैश करेंगे बहुत ही बढ़िया सा मैश करना है। जितना स्मूथ और चिकना ये छना बनेगा उतना ही परफेक्ट ये वाला मिठाई बनेगा। आप देखिए दो से तीन मिनट के बाद मैंने दिखाती हूँ, मतलब अभी भी गर्म है। ये देखिए कितना बढ़िया सा परफेक्ट ये मिठाई बन गई। मैंने तोड़ के भी दिखाऊंगी, मतलब काट के भी दिखाऊंगी कितना रसीला और परफेक्ट ये वाला मिठाई बहुत आसानी से आप लोग घर में बना सकते हैं। सो फ्रेंड्स, ये होली में आप लोग कम से कम एक बार ट्राई करके देखिए, रियली सब लोग बहुत पसंद करेंगे। चलिए अब मैंने काट के दिखाती हूँ। ये देखिए बहुत ही सॉफ्ट, मतलब Gulab जामुन से भी बहुत बेहतर है। सिर्फ ओनली छाना से इतना बढ़िया सा स्वीट बन गया। सो फ्रेंड्स, I hope आप लोगों को वीडियो पसंद आया। अगर वीडियो पसंद आया तो ज़रूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ऐसा ही हर दिन न्यू न्यू रेसिपी देखने के लिए, और बेल बटन को प्रेस करना ना भूलें ताकि नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल जाए मेरा न्यू रेसिपी देखने के लिए। सब लोग अच्छे रहे, खुश रहे, बाय बाय।